अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Computer की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। जैसे कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि लास्ट क्लास में हमने चैप्टर नंबर थ्री को कंप्लीट किया है, Computer के क्वेश्चन आंसर्स किए हैं, बुक वर्क किया है। आज न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, chapter number four, more on Windows, और ये है पेज नंबर सेवनटीन पर। तो सभी बच्चे अपनी Computer की बुक में पेज नंबर सेवनटीन ओपन कर लीजिए। Chapter number four, more on Windows, यानी कि विंडो के बारे में और ज़्यादा जानेंगे और ज़्यादा सीखेंगे इस चैप्टर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The desk, the desktop shows several program icons depending on how your computer has been set up. The most commonly found icons on Windows desktop are my computer, my document, recycle bin. Last chapter में हमने सीखा था कि विंडो को किस तरीके से ओपन किया जाता है। अब हम अब इसमें आपसे कहा गया है कि जब भी आप विंडो को ओपन करेंगे तो आपको कुछ आइकन्स दिखाई देंगे, है ना। अ, जैसे कि, अ, समझते हैं कि जब आप फ़ोन ओपन करते हैं, यानी कि फ़ोन के बारे में तो सभी जानते हैं, जब आप अपना फ़ोन हाथ में लेते हैं, जब आप अपना फ़ोन खोलते हैं तो आप उसमें देखते हैं ऐप्स होते हैं। ऐप्स तो सभी बच्चे जानते हैं ना। तो इसी तरीके से जब आप Computer की विंडो ओपन करते हैं तो उसमें आइकन्स आते हैं। जैसे फ़ोन में ऐप्स कहते हैं, इसी तरीके से Computer में आइकन्स होते हैं। और जो मोस्ट फैमिलियर आइकन्स, यानी कि जो आइकन्स आपको बहुत अच्छे से पता होंगे, वो है my computer, my document and recycle bin. ये तो मोस्टली सभी विंडोज़ में आपको मिलेंगे, आपको दिखाई देंगे। My computer के नाम से आपको आइकन दिखाई देगा। मोबाइल में जिसे ऐप कहते हैं ना, जैसे ऐप होते हैं कि, अ, मतलब कोई भी गेम का ऐप हुआ या किसी भी, अ, व्हाट्सएप वगैरह का ऐप, तो इसी तरीके से जो Computer में, अ, विंडो में आपको आइकन्स मिलेंगे, उनको आइकन्स कहते हैं। ऐप की जगह Computer में आइकन को यूज़ किया जाता है। My computer, my document, recycle bin, ये देखिए इस तरीके से ये सब क्या है, ये आइकन्स हैं और फ़ोन में इनको ऐप कहा जाता है। नेक्स्ट है, as we all have got name, similarly the computer also gives all the drive certain names to call them. अब जैसे कि आप सभी बच्चे फ़ोन में देखते होंगे कि फ़ोन में ड्राइव आता है, यानी जो भी प्रोग्राम, अ, तो जैसे फ़ोन में ड्राइव का ऑप्शन होता है ना, इसी तरीके से Computer में भी ड्राइव का ऑप्शन होता है, जहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स, अपने, अ, मतलब, अ, कोई भी इम्पोर्टेंट, अ, जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह, फोल्डर्स वगैरह है, वो आप रख सकते हैं।
तो जैसे फ़ोन में होती है ड्राइव, इसी तरीके से computer में भी होती है drive. CD drives are generally given the name D or E as in the above window CD drive is named E. और जो CD drives होती है ना आमतौर पर वो D और E के नाम से होती हैं। जैसे कि अगर आप इस विंडो में देखेंगे तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो ड्राइव है ये ई के नाम से दी गई है, ये CD drive है और यहाँ पर नाम क्या है, इसको जो नेमिंग की गई है वो ई से इसको डिनोट किया गया है। तो जो CD drives होती हैं वो D या ई, उनका मतलब आप देखेंगे वो D और ई से डिनोट होती हैं, उनके जो नेम्स होते हैं वो D और ई के, यानी वो इन अल्फ़ाबेट से मेंशन किए जाते हैं। अब है next file. The file in Windows is similar to a file used by us to store our work, answer sheets and assignment. A file in Windows stores all your data और अ डॉक्यूमेंट। अब यहाँ फाइल के बारे में जानेंगे। अब अगर आप computer पर कोई भी वर्क कर रहे हैं, कोई भी वर्कशीट कर रहे हैं, आंसर शीट कर रहे हैं या कोई भी असाइनमेंट वगैरह आप बना रहे हैं और अगर और आप चाहते हैं कि आप उसको स्टोर करके computer में रखें, यानी अगर फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़े तो आप उस चीज़ को खोल लें, मतलब जो भी आपने वर्क किया है आप उसको स्टोर करना चाहते हैं और फ्यूचर में आपको अगर उसकी ज़रूरत हो तो आप उसको कभी भी खोल सकते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको फ़ाइल बनानी पड़ेगी। तो उस फाइल में जो भी आपने काम किया, जो भी आपने आंसर शीट बनाई, कुछ भी आपने वर्कशीट बनाई या कोई भी आपने असाइनमेंट जो भी किया, वो सब उस फाइल में आ जाएगा। A file in Windows stores all your data और अ डॉक्यूमेंट। अब जो फाइल आपने बनाई है विंडो में, वो क्या करेगी, जो भी डाटा, जो भी डॉक्यूमेंट आपने बनाया है वो स्टोर कर लेगी। और देखिए फाइल किस तरीके से बनती है, कुछ इस तरीके से आपको जो फाइल है वो शो होगी। This icon represents A M S Paint file. अब ये जो आ, फिगर आप देख रहे हैं ना, ये जो आइकन है, सॉरी, ये किसका है, एम एस पेंट फाइल का ये आइकन है। This is the file name. और ये जो नीचे ये जो छोटा छोटा लिखा है ना, ये scenery dot B M P, ये क्या है, ये फाइल का नाम है। जब भी आप फाइल बनाते हैं computer पे तो आपको फाइल को नेम देना पड़ता है, नाम, ताकि फ्यूचर में जब भी आप उसको यूज़ करें तो आपको पता हो कि हाँ ये मैंने फ़ाइल बनाई थी और मेरा जो डाटा है, जो भी मेरा डॉक्यूमेंट है, जो भी मेरा वर्क है, वो इसके अंदर है। अब नेक्स्ट है file name. Just as we all are identified by our names, each file is given a particular name which is called the file name. A file name consists of two part. अब जैसे कि हम सभी को अपने नाम के बारे में पता है, कोई भी हमारा नाम अगर पुकारेगा तो हम क्या करेंगे, हमें पता है कि मतलब हमारा नाम बुलाया जा रहा है तो एकदम से हम वहाँ हाजिर हो जाएंगे, हम वहाँ पहुँच जाएंगे।
कि भाई किस लिए बुलाया जा रहा है, क्या हुआ। तो ईच फ़ाइल is given, तो इसी तरीके से computer में जब भी आप फाइल बनाएंगे और आप उसको नेम देंगे, तो जब आप उसे नेम दे देंगे उसके बाद जब आप उसे सर्च करेंगे तो वही फाइल निकल कर आएगी। ये नहीं कि आपने अगर कई सारी फाइल्स बना रखी हैं, अगर आप उनको नेम नहीं देंगे तो सारी एकदम से निकल कर आ जाएंगी। तो जब आप नेम देंगे ना उन्हें, तो जो फाइल का नाम आप, यानी जिस फाइल को आप चाहते हैं कि वो आ जाए या आपको देखनी है, तो फिर वही फाइल निकल कर आएगी आपके सामने। और जो भी आप फाइल को नेम देंगे वही नेम रहेगा उसका। और जो नेम होगा ना फाइल का, वो टू पार्ट्स में डिवाइड होगा। फर्स्ट होगा प्राइमरी नेम और सेकंड होगा एक्सटेंशन। ये देखिए, ये scenery dot B M P है। अब ये जो सीनरी है ना, ये है प्राइमरी नेम। उसके बाद ये जो डॉट है, यानी प्राइमरी नेम के बाद ये जो, ये जो डॉट आएगा इसे पीरियड कहा जाता है। और ने, अ, उसके बाद ये जो बी एम पी लिखा हुआ है इसको कहते हैं एक्सटेंशन। तो इस तरीके से आपका जो फाइल नेम है वो टू पार्ट्स में, यानी कि जो भी आप नाम लिखेंगे वो टू पार्ट्स में आएगा। अब यहाँ जो फाइल का नेम दिया गया है scenery dot B M P, ये टू पार्ट्स में डिवाइड है। सीनरी को कहेंगे प्राइमरी नेम और ये जो डॉट है इसे कहा जाता है पीरियड, और ये जो बी एम पी है इसे कहते हैं एक्सटेंशन। अब है next folder. A folder can be defined as a box which contains files and sub folders. It is similar to a file drawer in which you keep all your files. अब फोल्डर क्या होता है? फोल्डर को आप कह सकते हैं कि मतलब ये एक बॉक्स होता है जिसके अंदर आप अपनी कई सारी फाइल्स रख सकते हैं। जैसे ड्रॉर होती है ना, ड्रॉर के अंदर एक बड़ी सी ड्रॉर है, आप उसके अंदर कई सारा सामान रखते हैं। तो इसी तरीके से फोल्डर होता है। फोल्डर के अंदर आप अपनी कई सारी फाइल्स, अ, रख सकते हैं सेव करके। अब ये देखिए, फोल्डर का जो आइकन होता है वो इस तरीके से होता है। अगर आप इस तरीके का कोई भी आइकन देखेंगे तो आप समझ जाइएगा कि ये क्या है, फोल्डर है। This icon represent a folder, new folder, this is the folder's name. अब ये है फोल्डर का नेम, न्यू फोल्डर। तो ये जो न्यू फोल्डर है इसके अंदर आप अपने कई सारे फोल्डर्स, कुछ भी नाम लिखकर अपना नाम या जो भी आपने काम किया है वो सब आप क्या कर सकते हैं, इस फोल्डर के अंदर डाल सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा ना, अ, मोबाइल में भी क्या करते हैं कि जो गेम्स होते हैं सारे गेम्स का एक फ़ोल्डर बना देते हैं जिसके अंदर सारे गेम्स होते हैं। करते हैं ना सभी बच्चे, गेम्स का एक फ़ोल्डर बना दिया। तो इसी तरीके से ये फोल्डर है। इस फोल्डर के अंदर जो भी आप वर्क कर रहे हैं उसको अगर आपने दो तीन उसकी आपने फ़ाइल बनाई है तो वो सब आप इस एक फ़ोल्डर के अंदर कर सकते हैं। तो फोल्डर बनाया इसीलिए जाता है कि आप कई सारे डॉक्यूमेंट्स को एक जगह, आ, मतलब एक जगह कर सकें। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। चलिए, आ, बाकी का इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।